सीम नितीश कुमार ने बड़ा एलान किया है शराप से होने वाली मौत पर आर्थिक मदद की गोशना की है बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं शराप से होने वाली मौत पर नितीश कुमार का बड़ा एलान जिलाप प्रिशासन के रिपोर्ट के अधार पार आर्थिक मदद करेंगे सीम ने ये कहा है और कहा है कि 2016 के बाद से अब तक कोई मौत पर मदद दी जाएगी जहरीली शराप से होने वारी मौत बहुत दुखर है नितिशकुमान ने ये भी कहा है और ये भी कहा है कि शराप बंदी पर हम लोग लगातार काम कर रहे हैं तो आपको बता दे कि मौत दे क्याएं में जहरीली शराप से हो रही मौतो का सिलसला लगातार जारी है शुकरवार साम से लेकर अब तक 34 लोगों की मौत हो चुकी हमको बड़ा तक्रीफ हुआ है कि इतना ठीक ने उसका परिवार का लोग करेगा उसको तक्रीफ में आ गया है वह एश्योर करेगा यहां साहब यह सब ठीक नहीं है और नहीं करना चाहिए उसको लुकसान हो रहा तो उसको हम उस परिवार को मदद कर देंगे यह हमने सोच लि हुआ है अब बुझे नहीं काई इसके एंट में हुआ था तक कितना ज्यादा हम 22 में पूरे बिहार में घूंघूंग करके आपको याद रहा था समासुधार अभियान चला के लोगों कितना हम की यह सब की आई सब के बाब जुद अभी हुआ था हमको इतना तो मिहनत कर र बात की ना यह सबतना हैं कि यह करदेंगे और यहरे वीपोर्ट बेज देंगे हमारे ओफिस को और महा से हम उसको पुलिस के परिवार को ड़ा के रखिए है कि अगर आप सराव के मामले में मौत हुई है तो आपकी अरेस्टिंग हो जाएगी अगर आप रिपोर्ट किजिएगा इस परिश के दिवे क्या कि अगर आपकी अगर आपकी अरेस्टिंग तो उसकी है कि जो सराव का ठाक या कोई सराव पीता है मना किया है